को पता है कि बारहवीं क्लास के तीसरा चैप्टर sampurn kranti का आप लेखक परिचय पढ़ चुके हो और आज के वीडियो में देखने वाले हो कि sampurn kranti का पूरा भाव स्पष्ट क्या होता है, पूरा कहानी हम बिनने वाले हैं। अब पूरा कहानी में आप बिहार में ऐसा पहली बार होगा जो फोटो के साथ पढ़ाया जाएगा। हिंदी, हिंदी ध्यान से सुनिए, हिंदी आप देख सकते हो, आप खुद ही देख कर हैरान हो जाओगे कि बिहार में हिंदी जो पढ़ाई होगा ना, पहली बार फोटो के साथ होगा। बहुत अजीब लगेगा, बहुत अच्छा से समझ में आएगा। ये पीडीएफ बनाने में बहुत ज़्यादा मेहनत लगा है। देखो कैसे कैसे लेखक को हार्ट अटैक आता है, ये पूरा कहानी, लेखक कैसे sampurn kranti के नारा देते हैं, ऐसे इसके लिए कौन कौन से शर्त रखते हैं, पूरा कहानी जानोगे। दूसरा बात कि लेखक, लेखक अमेरिका में जाकर मजदूरी के काम करते हैं, मजदूरी के करने के बाद वो पढ़ाई लिखाई करते हैं, एम ए, एम ए करते हैं, बी ए करते हैं, स्नातक की पढ़ाई संपूर्ण करते हैं, तब जाकर भारत लौट कर आते हैं। तो अपने स्वतंत्रता सेनानियों के साथ युद्ध में भाग लेते हैं, तब अपने देश को आज़ादी दिलाते हैं। उसी आज़ादी के दरमियान क्या होता है, छात्र आंदोलन 1974 में चलता है, जिसमें sampurn kranti का नारा दिया जाता है। वहीं sampurn kranti के पूरा कहानी में विवरण मिलेगा। ओके, दूसरा बात कि आप कैसे महात्मा गांधी द्वारा, पंडित जवाहरलाल नेहरू के द्वारा और इनकी बेटी सुपुत्री, अ, इंदिरा गांधी के द्वारा कैसे संवाद होता है, इंदिरा गांधी का आलोचना कैसे किया जाता है, सब पूरा कहानी के साथ हम आज के वीडियो में पढ़ेंगे। दूसरा बात कि प्रश्न उत्तर कैसे होता है, प्रश्न उत्तर आप देख सकते हो बाबू, बहुत इत्मीनान से पढ़ोगे ना, यदि यकीन मानो एक क्वेश्चन यदि आप पूरा वीडियो अंत तक देख लेते हो ना, महज प-, 25 मिनट के आसपास वीडियो होगा, 25 मिनट लगातार देख लेते हो तो यकीन मानो इन सभी प्रश्नों का उत्तर धड़ाधड़ आंसर दोगे, धड़ाधड़, मेरी गारंटी है, वादा नहीं बल्कि विश्वास है मुझे कि दे सकते हो। पहला क्वेश्चन देखो ना, आंदोलन के लिए नेतृत्व के संबंध में जयप्रकाश नारायण के विचार का रहे, कौन सी विचार बा। दूसरा क्वेश्चन, जयप्रकाश नारायण के छात्र जीवन पर टिप्पणी लिखना है। तीसरा क्वेश्चन, जयप्रकाश नारायण कम्युनिस्ट पार्टी में क्यों नहीं शामिल हुए, उसका रीजन बताना होगा, क्यों नहीं शामिल हुए। कि पाठ के सारांश मतलब ये लिखना है, व्याख्या करना है कि अगर कोई डेमोक्रेसी का दुश्मन है तो वो लोग दुश्मन है जो जनता के शांतिमय कार्यक्रमों को रोकने का प्रयास करते हैं, इसको हमें व्याख्या करना है। दूसरा, व्यक्ति से नहीं, हमें नीतियों से झगड़ा है, सिद्धांतों से झगड़ा है, उनके कार्यों से झगड़ा है, न कि, न कि व्यक्ति विशेष से झगड़ा है। ये पूरा बताना होगा। व्याख्या देखो, व्याख्या करने का जो तरीका होता है ना, वो बताएंगे लास्ट में कि कैसे व्याख्या किया जाता है। व्याख्या करने का कुछ तरीका होता है। भ्रष्टाचार की जड़ क्या है, दल विहीन लोकतंत्र और साम्यवाद में क्या संबंध होता है, संघर्ष समितियां से जयप्रकाश नारायण की क्या अपेक्षाएं थी, जयप्रकाश नारायण के इस भाषण से आप अपना सबसे लोकप्रिय अंश चुनें और उसके बारे में लिखें। जनता चुनाव सुधार के बारे में जयप्रकाश जी की प्रमुख सुझाव का हो, दिनकर जी का निधन कब हुआ, कहाँ हुआ, कैसे हुआ, इन सभी परिस्थितियों में आप देखोगे। तो चलो हम स्टार्ट करते हैं। आप देख सकते हो sampurn kranti के बारे में सबसे पहले हम थोड़ा परिचय बता दें। sampurn kranti, sampurn kranti बाबू याद रखना, sampurn kranti जो हुआ था ना, sampurn kranti, sampurn kranti की जो नारा मिला था ना, वो नारा दिया गया था उन्नीस सौ चौहत्तर में। क्या बताया गया? उन्नीस सौ चौहत्तर में नारा दिया गया था। तिहत्तर, चौहत्तर, चौहत्तर में ही ज़्यादा मान्य चलता है। चौहत्तर में नारा दिया गया था। और ये नारा जो देखोगे ना, नारा जो देखोगे नारा, वो बहुत विरल कंडीशन में था। वो नारा कैसे होता है, नारा हम बता दें आपको, जब पटना के गांधी मैदान में sampurn kranti की भाषण जयप्रकाश नारायण के द्वारा, देखो यहाँ जयप्रकाश नारायण यहाँ भाषण दे रहे हैं, पूरा जनता गण, जनता जनार्दन यहाँ खड़ी है, बैठी हुई है, उसमें भाषण देते हैं। उसी भाषण का कुछ अंश इस पाठ में लिखा गया है, जिसमें भाई और बहनों, मेरे प्यारे प्रदेश के छात्र और समिति गण, ऐसे कुछ भाषण देते हैं। उसी भाषण में बताते हैं कि हम कितना कठिन से कठिन, विषम से विषम परिस्थितियों को सहते हुए यहाँ तक पहुँचे हैं। हम अपने देश को कहाँ से कहाँ लेकर जाना चाहते हैं, लेकिन सरकार की नीतियाँ इतना भ्रष्ट चल रही है, भ्रष्ट मतलब भ्रष्टाचार चल रही है, जो उन नीतियों के तहत हम देश को अच्छा मुकाम तक नहीं ले जा सकते हैं। इसके लिए हमें कुछ लड़ना होगा, इसके लिए हमें कुछ त्यागना होगा, हमें कुछ जूझना होगा, सरकार के नीतियों के अनुसार हमें आलोचना करना होगा, तब जाकर हमारा प्रदेश, हमारा देश आगे बढ़ सकता है। इसमें जनता जनार्दन का देखिएगा सबसे ज़्यादा छात्रगण पेराते हैं। छात्रगण, छात्रगण को बढ़िया से शिक्षा नहीं मिल रहा है, साथ छात्रगण का नौकरियां नहीं मिल रही है, छात्रगण का कोई भी सुविधाएं नहीं मिल रही है। इन सभी सुविधाओं के तहत छात्र आंदोलन होता है, जिसमें जयप्रकाश नारायण को अपना स्वीकार करने के लिए, आंदोलन स्वीकार करने के लिए वहाँ लोग जाते हैं। जयप्रकाश नारायण के पास छात्र लोग जाकर स्वीकार करते हैं कि आप हमारे आंदोलन को स्वीकार करने का प्रयास कीजिए। उस समय हम बता दें बाबू कि जयप्रकाश नारायण वृद्ध अवस्था में पहुँच चुके थे। वो जनता से बोलते थे, छात्र से बोलते थे जयप्रकाश नारायण कि हमारे पास वो पहले के ताकत हमारी अब बाजुओं में नहीं रहा, हमारा ताकत क्षीण हो चुका है, आप भारत के भविष्य हो, आप खुद ही आंदोलन चलाओ और उसका नेतृत्व खुद ही करो, आप नौजवान हो, आप युवा हो, आप भारत को नीचे से ऊपर तक पहुंचा सकते हो। हमें स्वीकार करने के लिए कह रहे हो, हमारे पास ताकत नहीं है, हम वृद्ध हो चुके हैं, आप भारत के भविष्य हो, नौजवान हो, आपके अंदर जवानी है, ताकत है, आप आंदोलन कर सकते हो। लेकिन ये सभी छात्र, सभी जनता मिलकर क्या बोले, ऐसे काम नहीं चलेगा, आपको आंदोलन का नेतृत्व सुधारना ही पड़ेगा, आपका आंदोलन का नेतृत्व संभालना ही पड़ेगा। बहुत समझाने बुझाने के बाद जयप्रकाश नारायण कहते हैं अच्छा ठीक है, स्वीकार करता हूँ, लेकिन इसके पीछे मुझे एक शर्त है, सबका बात मानूंगा, सबका समय लूँगा, सबसे बात करूँगा, जितना हो सके मेरे पास जितना भी समय होगा सभी समय आप लोगों का दूंगा, और उन सभी समय में हम लोग मिलजुल कर बहस करेंगे, सबकी बात हम मानेंगे, जो आप लोग कहिएगा वैसे ही हम लोग करेंगे, लेकिन लेकिन आंदोलन का नेतृत्व करने का अधिकार सिर्फ मेरा होगा, मैं जैसे कहें मैं जैसे कहूँगा वैसा ही आप लोग को चलना होगा, तब जाकर आंदोलन का कोई अच्छा माहौल बनेगा। लेकिन अगर हम जैसे कहेंगे वैसे आप लोग नहीं मानिएगा तो आंदोलन का कोई मतलब नहीं रह जाएगा, आंदोलन अस्त्रहीन हो जाएगी, मतलब आंदोलन क्षीण हो जाएगी, ख़त्म हो जाएगी। इसलिए हम सबकी बात मानेंगे, लेकिन जवाब मेरा होगा, मेरा स्वीकार करने वाला जो नियम होंगे वो मेरा होगा, हम जैसे कहेंगे वैसे आप लोगों को करना होगा। तो देखो पहला प्रश्न का जो पहला प्रश्न का उत्तर आपका मिल ही जाएगा। आंदोलन के नेतृत्व के संबंध में जयप्रकाश नारायण के क्या विचार थे? तो विचार यही थे, हम जैसे कहेंगे वैसे आपको करना होगा, सबकी बात मानूंगा, सबका कहना मानूंगा। तो इसका आंसर दे देना, जयप्रकाश नारायण आंदोलन स्वीकार करने से पहले बोले, आप देश के युवा हो, आपके अंदर जवानी है, आपके अंदर ताकत है, हम वृद्ध अवस्था में पहुंच चुके हैं, हमारे अंदर बाजू में ताकत नहीं है, हम देश को नहीं संभाल सकते हैं, देश को नहीं नेतृत्व कर सकते हैं, इसलिए आपको खुद ही नेतृत्व करना होगा। लेकिन छात्रगण बोले ऐसे नहीं चलना चलेगा, आपको आंदोलन का नेतृत्व संभालना ही होगा। इसलिए जयप्रकाश नारायण बोले हम सबसे बात करेंगे, जितना हो सके उतना हम आपसे बहस करेंगे, उन सभी बहस में हम आंदोलन की समस्याओं का हल निकालेंगे, जितना हो सके उतना आपकी बात हम मानेंगे, लेकिन मेरा एक शर्त है। शर्त यह है कि हम आगे आगे चलेंगे तो पीछे से मुझे ये नहीं कहना कि आप ऐसे करो वैसे करो। उस आंदोलन में मेरा शर्त यही रहेगा कि हम जैसे कहेंगे वैसे आप लोग का मानना होगा, तब जाकर आंदोलन स्वीकार करेंगे, वरना आंदोलन का कोई मतलब नहीं रह जाएगा। इसका आंसर हम लास्ट में भेज देंगे, उस पर टिप्पणी लिख देना। तो एक पहला क्वेश्चन हो गया, तो बाद में क्वेश्चन होगा, पहले देखो हम शुरू करते हैं। आंदोलन में क्या होता है, आंदोलन जब चल पड़ता है और छात्रगण भी साथ में रहते हैं, और उसी दरमियान क्या होता है कि भाषण भी चलता है। भाषण में ही सब कुछ बताया जाता है, याद रखना। भाषण में सब, भाषण में तो आपको पता है भाषण कहीं से भी शुरू कर दिया जाता है। भाषण में उनका बात, उनका बात, उनका बात कैसे शुरू होता है। तो उसी में भाषण में बोलते हैं कि उन्नीस सौ चौहत्तर ईस्वी में, उन्नीस सौ चौहत्तर की शुरुआत ईस्वी में हम गए थे वेल्लोर अस्पताल, वेल्लोर अस्पताल गए थे। वेल्लोर अस्पताल जाते समय मद्रास में हमें रात हो गया, तो रात में हम श्री अय्यर के पास, मित्र श्री अय्यर के पास घर में रुक गए। मित्र अय्यर के पास, उनके पास रुक गए। लेकिन आसपास दिनकर जी और गंगा बाबू, दिनकर जी और गंगा बाबू जो हमारे प्यारे मित्र हुआ करते थे, वो उन लोगों को जब पता चला तो वो लोग हमसे मिलने के लिए अय्यर के पास आ गए। ध्यान से सुनो क्या बोला है। जब मद्रास जा रहे थे, मद्रास जब जा रहे थे, ध्यान से सुनो, मद्रास जब जा रहे थे तो किसके पास रुके? अय्यर के पास रुके। उनके मित्र थे अय्यर। रात हो गया, मद्रास में रुक गए। उनको कहाँ जाना था? वेल्लोर अस्पताल में। अय्यर के पास रुक गए। तो अय्यर के पास जैसे रुकते हैं तो उनके मित्र पहले से वहाँ मद्रास में थे, तो उन लोगों को पता चला कि हमारे जेपी नारायण आए हैं, तो जेपी नारायण से मिलने के लिए ये लोग आ जाते हैं। कौन कौन? दिनकर बाबू और गंगा बाबू। गंगा बाबू, दिनकर बाबू दोनों आदमी मिलने के लिए आ जाते हैं। बहुत लंबा चम, लंबा चौड़ा बात होता है जिसमें दिनकर जी और जयप्रकाश नारायण के बीच संवाद होता है कि हम जैसे आंदोलन सोच रहे थे आप वैसे आंदोलन चला रहे हैं, वाह वाह। लेकिन उसी में जयप्रकाश नारायण कहते हैं कि हमें संपूर्ण क्रांति के आंदोलन छोटा मोटा मत समझिए, ये ताली बजाने की जरूरत नहीं है, मेरा हुंकार देखिएगा, आगे आगे देखिए क्या क्या होता है। ये सब बातचीत हो ही रहा है, तब तक क्या होता है, उसी रात उसी रात क्या होता है कि इनको दिनकर बाबू को, दिनकर मतलब रामधारी सिंह दिनकर, दिनकर बाबू को हार्ट अटैक आ जाता है, मतलब दिल का दौरा पड़ता है। तो दिल का दिल का जैसे दौरा पड़ता है ना, तो इनके यहाँ जिस रात में जयप्रकाश नारायण का विदाई हो रहा था ना कि आप अब जा रहे हैं, अय्यर के घर से जा रहे हैं, उसी रात को एगो इंसान आए थे, उनका नाम था रामनाथ जी गोय गोयनक्का जी। इनका नाम क्या था? रामनाथ जी गोयनक्का जी। ये विदाई की रात वाले समय में आए थे जयप्रकाश नारायण से मिलने के लिए। पहले से कौन मिलने आए थे? दो आदमी, दिनकर और गंगा बाबू। अगले दिन कौन आए जयप्रकाश नारायण से मिलने के लिए? तो रामनाथ जी गोयनक्का जी मिलने आए थे। वो कौन थे? इंडियन एक्सप्रेस के मालिक थे। उन्होंने क्या किया कि तीन मिनट के अंदर में, ध्यान से सुनो, तीन मिनट के तीन मिनट के अंदर में उन्होंने अपने <coughs> उनका सुरस ज़्यादा था, तीन मिनट के अंदर में एकदम अस्पताल पहुंचा दिए दिनकर जी को। दिल का दौरा था, बहुत सीरियस कंडीशन था, तीन मिनट में पहुंचा दिए कामना हॉस्पिटल में, तो उसका नाम था बिलिंगटन नर्सिंग होम में पहुंचा दिए। वहां जाते हैं तीन मिनट के बाद, जैसे हॉस्पिटल में पहुंचते हैं तो हॉस्पिटल में जैसे पहुंचते हैं तो आसपास के सभी सभी डॉक्टर आकर घेर लेते हैं, क्योंकि गोयनक्का जी के प्रभाव है, उनका नाम सुनकर ना बहुत इर्द गिर्द के लोग आ जाते हैं, तो उनका प्रभाव ज़्यादा था। वो आ गए, पूरे डॉक्टर एकदम झुंड में झुंड आ गए और दिल का दौरा का इलाज करने लगा, लेकिन पता चलता कुछ ही समय वो मर गए, निधन हो गया। तो दिनकर जी का निधन कब हुआ? तो बता उन्नीस सौ चौहत्तर ईस्वी में दिल के दौरा पड़ जाने के कारण हुआ। जब जयप्रकाश नारायण का विदाई अय्यर के घर से हो रहा था तो उसी समय उनका दिल का दौरा पड़ा था। रामनाथ जी के द्वारा तीन मिनट के अंदर में नर्सिंग होम हॉस्पिटल में पहुंचाया गया। वहां जाने के बाद आसपास के सभी डॉक्टर घेर लेते हैं और डॉक्टर घेरने के बाद उसका इलाज करते हैं, उनका इलाज करते हैं, लेकिन इलाज सक्सेसफुल नहीं होता है, मृत्यु हो जाते हैं, मृत हो जाते हैं। तो ये बाबू बताओ कि नर्सिंग होम वाला ही पूरा कहानी। उसके बाद से क्या होता है, फिर से भाषण के वापस आ जाते हैं। वापस आते हैं तो और भाषण बोलते हैं, मुझे दो मित्रों की बहुत कमियां खलती है, दो गो मित्र न उनके मर गए। भाषण बोलते हैं, मुझे दो गो मित्र की बहुत कमियां खलती है। कौन कौन जी? राम वृक्ष बेनीपुरी और दिनकर, रामधारी सिंह दिनकर। इन दोनों मित्रों की बहुत ज़्यादा कमियां खलती है, एगो दिनकर जी का, एगो बेनीपुरी जी का। तो ये ऑब्जेक्टिव में याद रखना है। अगर, अगर पूछा जाए जयप्रकाश नारायण को कितने मित्रों की कमियां महसूस होती है, तो दो गो मित्रों की, कौन कौन? बेनीपुरी और दिनकर जी। आगे बढ़ते हो तो आगे बढ़ते हो तो गंगा बाबू जब मिल जाते <coughs> मिल जाते हैं तो कुछ आगे भाषण में बताते हैं कि छात्र आंदोलन जब हम करने जा रहे थे, छात्र आंदोलन आंदोलन तो उसके समय में तीन आदमी हमसे मिलने आए। तीन आदमी में कौन कौन? एगो सबसे पहले छात्र लोग मिलने आए, छात्र <coughs> छात्र आंदोलन में शर्त क्या था? सबका बात मानूंगा, ज़्यादा से ज़्यादा समय लूँगा, लेकिन फैसला मेरा होगा। वो तो आंदोलन का शर्त हुआ। इस आंदोलन को शर्त उठाने के लिए उन्होंने कौन कौन फैसला याद फैसला बोला? इसमें आंदोलन में फैसला ये किया कि सबका बात मानूंगा, सबका समाधान करूंगा, लेकिन स्वीकार इसी शर्त पर करूंगा जब फैसला मेरा होगा। मेरा फैसला होगा तब आंदोलन का कुछ उचित औचित्य होगा, नहीं तो आंदोलन ऐसा ही व्यस्त अस्त्रहीन हो जाएगा, व्यस्तहीन हो जाएगा, क्षीण हो जाएगा। उसके बाद इनके द्वारा बताया जाता है छात्र आंदोलन। छात्र आंदोलन कैसे होता है, भाषण में बोलते हैं छात्र आंदोलन जैसे हो जाता है, अभी छात्र आंदोलन चल ही रहा है, उसी समय भाषण में ये बोलते हैं कि याद करो साथियों, मुझे वही लोग गहराई से जान सकता है जो मेरे बचपना देखा होगा, जो मुझे बचपन से देखा होगा कि हम कितना विषम से विषम परिस्थितियों को झेलते हुए इतना मुकाम तक पहुँचे हुए हैं। ये अभी भाषण में कर ही रहे होते हैं तो अमेरिका के छात्र जीवन उनको याद आ जाता है, तो अमेरिका के छात्र जीवन के बारे में टिप्पणी लिख लेना लिखने लगते हैं। तो इस पर क्वेश्चन पूछेगा जयप्रकाश नारायण के अमेरिका के छात्र जीवन पर टिप्पणी लिखे। तो अमेरिका में कैसे पढ़ पढ़ाई करते हैं, देखो सबसे पहले बचपन में याद रखना, बचपन में एगो भाषण सुने थे। बचपन में भाषण, उनका नाम था स्वामी ज्योति। उनका नाम क्या था? इनका नाम था स्वामी सत्य, स्वामी सत्य, स्वामी सत्यदेव। <coughs> इनका भाषण जब सुन रहे थे ना, स्वामी सत्य देव का भाषण, वो भाषण बचपन में बोले थे, स्वामी सत्यदेव उनका नाम है स्वामी सत्यदेव। तो उनका वो भाषण में बोले थे कि अमेरिका में आ लड़का या छात्र या छात्र छात्रा मजदूरी करके भी अमेरिका में पढ़ाई कर सकता है, मजदूरी करके भी। ये बतिया वो सुने हुए थे, बतिया ये सुने हुए थे, तो सुने हुए थे तो इनको दिल पर लग गया, और दिल पर जैसे लगता है तो ये अमेरिका चले जाते हैं, अमेरिका चले जाते हैं। क्योंकि भारत में जो भारत में जो लड़ाई इनको देखने को मिल रहा था, भारत में जो शिक्षा व्यवस्था मिल रहा था, गुलामी की शिक्षा था, गुलामी की शिक्षा ये हरगिज़ नहीं चाहते थे गुलामी की शिक्षा हम ले, इसलिए अमेरिका चले गए। अमेरिका जाते हैं तो अमेरिका में बहुत ज़्यादा इनको परिस्थितियों का सामना करना पड़ा। वहाँ जाते हैं अमेरिका, इनके पास तो पैसा तो था नहीं, वहाँ कमाते थे, पढ़ते थे और कमाते थे, पढ़ते थे, बस यही उनका जीवन चलता था। अमेरिका में इनके पास तो पैसा तो था नहीं, तो सबसे पहले खेत में जाकर, खेत के बागानों में बागानों में खेत के बागानों में काम करते थे। कभी कभी लोहा के फैक्ट्री में भी काम करते थे, कहीं कहीं मरे हुए जानवरों के मरे हुए जानवरों के फैक्ट्री में भी काम करते थे। मरे हुए जानवर का मतलब जो छाल नोचने वाला होता है, मरे हुए जानवरों का भी कार्य करते थे, मरे हुए जानवर के से संबंधित जो भी कार्य होता था वो भी काम करते थे। कभी कभी बियर में जाकर, बियर बार में जाकर होटल में काम करते थे, वेटर के भी काम करते थे। ओवर टाइम करने के लिए पॉलिश, जूता को पॉलिश भी करते थे। जब गर्मी की छुट्टी होती थी ना, दो महीना तीन महीना, तो उस दो से तीन महीना में इतना पैसा कमा लेते थे कि एक्स्ट्रा जो दो से चार गो बच्चे उनके साथ जो पढ़ते थे वो फ्री में ही खा लेते थे। फ्री में ही, फ्री का मतलब उतना दिन इकट्ठा कर लेते थे कि हम आने वाले समय में क्या होगा, अगर हम नहीं भी काम करेंगे तो अभी का पैसा बचा कर रखेंगे तो उस समय काम देगा।
ये अपने रूम में तीन से चार आदमी रहते थे, तीन से चार, कहीं कहीं तीन दिया, तीन से चार आदमी। और तीन से चार आदमी देखो तो एगो कोई ना कोई उसमें से कोई ना कोई अमेरिकन एगो था, बाकी सब दूसरे देश से आए हुए थे। उसमें एक ही खटिया था, एक ही खटिया, और एक ही खटिया पर एक ही चौकी पर सोना पड़ता था। और इनके पास एक ही रजाई भी था, एक ही रजाई एक ही खटिया पर तीनों चारों आदमी बस रहते थे। कितना कष्टदायक होगा इनका जीवन, लेकिन फिर भी हार नहीं माना, काम करते गए करते गए, इन्होंने पूरा पढ़ाई संपन्न किया। अमेरिका में लेनिनवाद और मार्क्सवाद के बारे में बहुत ज़्यादा गहराई से पढ़ाई किया था। कौन कौन बाबू याद रखना, कामना कामना के अमेरिका में कौन चीज़ की पढ़ाई किए थे? लेनिनवाद, लेनिनवाद, लेनिनवाद को क्या बोलते हैं? समाजवाद। क्या बोलते हैं? समाजवाद। समाजवाद एक ही विचारधारा होता है। दूसरा मार्क्सवाद के बारे में पढ़े थे, मार्क्सवाद के बारे में भी पढ़े थे। लेनिनवाद कहता है कि देश को चलाने के लिए समाज सरकार की आवश्यकता होती है, लेनिनवाद का मानना यह है। मार्क्सवाद कहता है कि देश को चलाने के लिए मजदूरों की आवश्यकता होती है। जब हमारे देश में मजदूर रहेंगे ना तो देश आसानी से समझ चल सकता है। और लेनिनवाद का विचार ये कहता है देश को चलाने के लिए समाज की आवश्यकता पड़ती है और सरकार की आवश्यकता पड़ती है। दोनों विचारधारा के बारे में बहुत ज़्यादा पढ़ाई लिखाई की है। फाइनली एमए करते हैं। एमए करने के बाद इनको इन, इनको अधिकारी, अधिकारी में नौकरी लग जाता है, मतलब फाइनली इनका नौकरी लग जाता है। नौकरी लगने के बाद वापस आ जाते हैं भारत में, और भारत में आते हैं तो कई प्रकार के आंदोलनों में काम करते हैं, आंदोलनों में काम करते हैं। तो ये हुआ अमेरिका के बाबू जीवन यापन, अमेरिका के, अमेरिका में कैसे जीवन यापन करके पढ़ाई लिखाई कैसे करते हैं, देख रहे हो, वाह हा का बाड़ी है। और अमेरिका में कैसे मेहनत करके कैसे पढ़ाई लिखाई करते हैं, उन वहाँ का जीवन है। <coughs> आगे बताओ। उसके बाद से यहाँ देखो तो अगले स्लाइड में बात किया गया है कि अमेरिका से जब लौट कर आते हैं तो इनके साथ कुछ घटनाएं घटता है। कौन कौन? भाषण में बोलते हैं कि हमारे समय में, हमारे समय में नेहरू और बापू हुआ करते थे। हमारे समय का मतलब उन्नीस सौ जब देश आज़ाद नहीं हुआ था उससे पहले हमारे समय में नेहरू और बापू हुआ करते थे। उनकी आलोचना हम बहुत ज़्यादा करते थे। हम बापू के पहले बात बताते हैं। बापू इसमें से पहचान करो तो कौन है? बापू जी ये है, ये है ना, अरे हमर बबुआ, बापू नहीं पहचान पाते, यही ना हमारे राष्ट्रपिता हैं। तो राष्ट्रपिता ये हैं, याद रखना। जब हमारे समय में बापू हुआ करते थे तो बापू के हम बहुत करीबी हुआ करते थे। बापू मतलब गांधी बाबा, गांधी, महात्मा गांधी, इतनी इनकी महानता इतना ना ज़्यादा थी कि यदि हम कटुता शब्द का आलोचना भी कर देते थे ना तो हमें प्यार से समझाते थे और समझाने के प्रयास करते थे। लेकिन हमें हमें कभी ज़रूरत पड़ता था तो डांटते भी थे, लेकिन बुरा नहीं मानते थे। उनकी महानता बहुत ऊपर थी बापू का। उसी प्रकार जय नेहरू की बात किया जाए तो नेहरू के समय में नेहरू को हम बहुत ज़्यादा आदर सम्मान की नज़र से देखते हैं। हम मतलब जयप्रकाश नारायण, नेहरू को हम भाई कहते थे और वो मुझे प्यार से बाबू कहते थे। हम भी, हम इनका भी बहुत ज़्यादा आलोचना किए हैं। आलोचना करने से इंसान सुधर जाता है, लेकिन वो कभी हमें बुरा नहीं माने, कभी हमें बुरा नहीं माने। वो हमें प्यार से बाबू कहते थे। वो आलोचना यदि कर भी देते थे तो उन आलोचना को सुधारने का प्रयास करते थे, लेकिन कभी बुरा नहीं मानते थे। बुरा तब माने जब पटना फायरिंग में हम कुछ गलत शब्दों का इस्तेमाल कर दिए। पटना फायरिंग हुआ था, उस पटना फायरिंग जब हुआ था ना तो उस समय भारत के प्रधानमंत्री नेहरू साहब थे, जवाहरलाल नेहरू। तो उस समय पटना फायरिंग में कुछ हम भाषण दे दिए, उस भाषण में थोड़ा उरेब तुरेब बात बोल दिए, तो उस उरेब तुरेब की वजह से नेहरू जी के चोट लगा। उसके बाद से हमने बाबू कहना भूल गए, तब से दोबारा नहीं कहे। तो बाबू की विशेषता गांधी की विशेषता हुआ। उसके बाद देखोगे तो उन्नीस सौ चौहत्तर ईस्वी में क्या होता है, सौ उन्नीस सौ चौहत्तर में घटना है। उन्नीस सौ चौहत्तर में क्या होता है, जब आंदोलन शुरुआत होता है तो जयप्रकाश नारायण से मिलने के लिए तीन गो कंडीशन में आएंगे लोग। पहला कंडीशन क्या होगा, जनता आएगी। जब जनता जयप्रकाश नारायण से मिलने आएगी ना तो उस समय याद रखना, उस समय बीच बीच में जनता देखो कैसे आएगी, पैदल आएगी, गाड़ी से आएगी, ट्रक ट्रक पर तेल बोझवा कर अपने पैसे से तेल डालकर और भाड़ा करके आती थी, ऑटो, टांगा, बैलगाड़ी, रेलगाड़ी, जिससे हो सके उससे पटना जाकर जयप्रकाश नारायण से मिलते थे और उनके छात्र आंदोलन में भाग लेते थे। लेकिन बीच बीच में पुलिसकर्मी क्या करते थे ना, पुलिसकर्मी क्या करते थे, इनको मारते थे, उतार उतार कर गड़िया पर से उतार उतार कर डंडा मारते थे पिछाड़ पर। तो बताओ ये डेमोक्रेसी किस नाम के है यार? जब हमें शांतिमय ढंगों से जब आंदोलन करने का अधिकार आप नहीं दे रहे हो, हम शांतिमय आंदोलन से करना चाहते हैं, उस आंदोलन को भी आप रोकने का प्रयास कर रहे हो, इसका मतलब डेमोक्रेसी, लोकतांत्रिक देश किस नाम की है? जिस लोकतंत्र देश में भ्रष्टाचार नामक चीज़ है, जिस लोकतंत्र देश में हमें शांतिमय आंदोलन करने के से मना किया जा रहा है, जिस आंदोलन में हमें फ्री ओवरव्यू करने का लेने का मौका नहीं दिया जा रहा है, उस आंदोलन का कौन सा औचित्य रहेगा? उस <coughs> देश के कोई लोकतांत्रिक देश कहलाने से भी कोई वंचित हो जाएगा, वो अपने आप को लोकतांत्रिक नहीं कह पाएगा जब सब क्षेत्र में आप रोकने का प्रयास कर रहे हो। जब लोकतांत्रिक है तो हम शांतिमय से, शांति ढंग से हम आंदोलन कर सकते हैं, जहां मन करे वहां घूम सकते हैं, लेकिन आप मुझे बीच बीच में मार रहे हो, लाठीचार्ज कर रहे हो। जनता को बहुत ज़्यादा मारते थे, लेकिन ये जनता जाकर जयप्रकाश नारायण से बोलते थे कि हम आपसे मिलने जब आ रहे थे ना तो जनता को हम सभी को पुलिस के द्वारा मार खाना पड़ा। लेकिन जयप्रकाश नारायण को कितना दिल पर दर्द होता है यार, हमें चाहने वाले को मारा जा रहा है। अगर हमें चाहने वाले को मारा जाएगा ना तो हमें देखा नहीं जाएगा, वहाँ मन करेगा हम पिटा जाए, लेकिन हमारे चाहने वालों को नहीं पिटनी चाहिए। इस पर और गुस्सिया जाते हैं और गुस्सिया कर बहुत ज़्यादा आंदोलन टाइट कर देते हैं। <coughs> उसके बाद देखो देखो नेता सब आता है मिलने के लिए, नेता सब आएगा तो जयप्रकाश जयप्रकाश नारायण से समझौता करने का प्रयास करेगा। इस समझौता में कहा जाएगा कि जयप्रकाश नारायण से आप इंदिरा गांधी, देखो यही इंदिरा गांधी है, देख रहे हो, यही इंदिरा गांधी है, जवाहरलाल नेहरू की बेटी और इनके बॉयफ्रेंड मतलब पति परमेश्वर, <coughs> मतलब लव मैरिज से शादी हुआ था। तो इंदिरा गांधी से नेता लोग मिलने आए थे जयप्रकाश नारायण के साथ, तो जयप्रकाश नारायण से कह रहे हैं आप इंदिरा गांधी से समझौता कर लो, समझौता कर लोगे ना तो जितना आलोचना आप बोलते हो ना वो आलोचना नहीं मिलेगा और इंदिरा गांधी की सीट बची रहेगी, इंदिरा गांधी की सरकार बनी रहेगी। लेकिन इन्होंने जयप्रकाश नारायण ने कहा कि हमें किसी व्यक्ति विशेष से झगड़ा नहीं है, हमें किसी व्यक्ति विशेष से झगड़ा नहीं है, हमें लड़ाई उस नि, नि, गलत नियमों से है जो हमारे देश को गलत रास्ता पर ले जाता है, हमें लड़ाई उस सिद्धांतों से है जो हमें हम लोग को मजबूर करता है, हम लोग को गलत काम करवाने के लिए मजबूर करता है, हम लोग को को बढ़िया से टाइम टू टाइम शिक्षा व्यवस्था नहीं देता, हम लोगों को अच्छा से रोजगार नहीं देता, हमें उस सिद्धांतों से, उस नियमों से दुश्मनी है, न कि किसी व्यक्ति विशेष से दुश्मनी है। इंदिरा हो या फिर कोई हो, हम आलोचना करेंगे आदमी का नहीं बल्कि उनके नियमों का, उनके कार्यों का आलोचना करेंगे जो हमारे देश को आगे की ओर नहीं बढ़ा रहा है। हम उस नियमों को, उस सिद्धांतों का आलोचना करेंगे, हम किसी इंदिरा गांधी का आलोचना नहीं करेंगे। इंदिरा गांधी हो या फिर कोई और हो, आलोचना हम करेंगे कब? जब गलत काम होगा, जब गलत नियम बनेंगे, जब गलत सिद्धांत बनेंगे, उसका आलोचना करेंगे। ये बात अभी हो रहा है। <coughs> उसके बाद तीसरा नंबर पर आएगा एक उच्च अधिकारी। उच्च अधिकारी कहेगा, उच्च अधिकारी के साथ बातचीत होगा, वो कहेगा कि वैसे तो बात नहीं माननी चाहिए, वैसे तो किसी व्यक्ति का नाम नहीं लेनी चाहिए, लेकिन हाँ हम सुने हैं कि, क्या सुने हैं, जब ये बात ये बोलता है ना और उच्च अधिकारी, तो जयप्रकाश नारायण बोलते हैं कि आप स्वतंत्र देश हो, स्वतंत्रता, स्वतंत्र देश के नागरिक हो, आपका देश लोकतांत्रिक है, तो आप किसी भी व्यक्ति का नाम बेहिचक ले सकते हैं, लेकिन अधिकारी होने के बावजूद भी आप यदि हिचक रहे हैं तो लोकतंत्र किस काम की है? आप लोकतांत्रिक देश के तब नहीं होंगे। <coughs> आप जनता का प्रतिनिधित्व करते हैं, आपको हमेशा टाइट होकर रहनी चाहिए। और आप कह रहे हैं कि वैसे नाम नहीं लेनी चाहिए, कौन था वो, बोलिए जल्दी। तो उन्होंने कहा कि दीक्षित बाबू, दीक्षित, इनका नाम है दीक्षित, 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 दीक्षित बाबू बोले थे कि यदि जयप्रकाश नारायण नहीं होते तो पूरा बिहार जल गया होता। तो जयप्रकाश नारायण के मुंह से निकला कि केवल हम ही दिख रहे हैं, पटना फायरिंग हो रहा है तो हम ही करवाए थे पटना फायरिंग, ये आपस में बातचीत हो रहा है। उस समय बोलते हैं कि जयप्रकाश नारायण होंगे या नहीं होंगे, बिहार <coughs> के आंदोलन जैसा चल रहा है वैसे चलेगा, बिहार का आंदोलन रुकनी नहीं चाहिए। ये आंदोलन अपने अधिकारों के लिए है, ये आंदोलन अपने रोजगारों के लिए है, आप उसे रोक नहीं सकते हो क्योंकि ये आंदोलन शांतिमय ढंग से चल रही है। इसी बात पर उच्च अधिकारी से, उच्च अधिकारी का नाम नहीं दिया गया है, उच्च अधिकारी से इनके साथ भ्रष्टाचार पर बातचीत होता है। भ्रष्टाचार क्या होता है? तो जयप्रकाश नारायण बोलते हैं कि भ्रष्टाचार हमारे देश में इतना ज़्यादा फैल चुका है, भ्रष्टाचार का मूल जड़, मूल सिद्धांत सरकार की नीतियाँ हैं। उन सरकार की नीतियों की वजह से हमारे देश में बेरोजगारी, महंगाई, भ्रष्टाचारी बहुत ज़्यादा फैल रहा है। जहाँ देखो हर एक क्षेत्र में जनता को बिना घूस दिए उसका काम बनता ही नहीं है। किसी भी काम में देख रहे हो तो टेबल के नीचे से घूस देना पड़ता है, तब जाकर कोई जनता का काम संपन्न होता है। ये लोकतांत्रिक देश है, यदि लोकतांत्रिक देश होता तो इतना भ्रष्टाचार, इतना गलत, इतना महंगाई, ये सब नहीं होता। ये भ्रष्टाचार किस लिए फैल रहा है? तो ये सब बतिया अभी चल रहा है। तो भ्रष्टाचार की जड़ क्या है? तो बताओगे सरकार की गलत नीतियाँ। <coughs> आगे देखो, आगे बोलते हैं दल विहीन लोकतंत्र और साम्यवाद में क्या संबंध है? तो आपको पता होनी चाहिए, जब समाजवाद, ध्यान से सुनो, यहाँ दो प्रकार के क्वेश्चन होगा।
दो प्रकार के क्वेश्चन। जब स-, अम, कौन नाम है उनका, जयप्रकाश नारायण। जयप्रकाश नारायण जब उधर से लौट कर आते हैं, जब लौट कर आते हैं तो याद रखना कांग्रेस, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस में शामिल होते हैं। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस में शामिल होंगे लेकिन कम्युनिस्ट पार्टी में शामिल नहीं होंगे। क्यों? क्योंकि कम्युनिस्ट पार्टी की एगो खास बात है कि वो लेनिनवाद जब समाजवाद के पुस्तक पढ़ते थे ना, तो उस समय एगो <coughs> भाषा पढ़े थे, बहुत अच्छा वाला भाषा, जिसमें लेनिन लिखा था यदि जो देश गुलाम है, जो देश गुलाम है उस गुलाम देश में पहले से मार्क्सवादी या कम्युनिस्ट पार्टी है तो उस कम्युनिस्ट पार्टी को हटानी नहीं चाहिए, बल्कि उस कम्युनिस्ट पार्टी को उसी देश में रहनी चाहिए, क्योंकि उस कम्युनिस्ट पार्टी में दो प्रकार के लोग होते हैं, पहला पूंजीपति वर्ग, दूसरा बुर्जुआ वर्ग। इन दोनों मिल करके आज़ादी को बहुत तेज़ी से अपना अग्रसर करते हैं। इसलिए इन्होंने भारत को आगे बढ़ाने के लिए भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस में शामिल हुआ, कम्युनिस्ट पार्टी में शामिल नहीं हुआ, क्योंकि कम्युनिस्ट पार्टी तो पहले से जोड़ लगा रही है। <coughs> अब भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस देखो तो जोड़ ही नहीं लगा रही थी, इसलिए दो पार्टी था, एगो कम्युनिस्ट एगो भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस। तो कम्युनिस्ट पार्टी में बहुत ज़्यादा जोड़ लग रहा था, क्यों? क्योंकि इसमें दो प्रकार के लोग थे, एगो बुर्जुआ मतलब विचार देने वाला, एगो पूंजीपति पैसा कौड़ी वाला। ये दोनों मिलकर विचारधारा को तानती थी और इसे आगे बढ़ाने के प्रयास करती थी। लेकिन वहीं भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस में जोड़ ही नहीं लग रहा था, इसलिए भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस को जोड़ लगाने के लिए, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस को जोड़ लगाने के लिए जयप्रकाश नारायण भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस में शामिल हुए कि दोनों मिलकर हम जोड़ लगाएंगे कि इधर से भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस भी जोड़ लगाएगी और इधर से कम्युनिस्ट पार्टी, तो आपस में जल्दी मिलेगा तो एकता में बल हो जाएगा और भारत हमारा जल्दी से आज़ाद हो जाएगा। इसलिए जयप्रकाश नारायण भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस में शामिल हुए, कम्युनिस्ट पार्टी में नहीं शामिल हुए, क्योंकि कम्युनिस्ट पार्टी पहले से ही जोड़ लगा रही थी, जो जोड़ नहीं लगा रही थी उसमें शामिल होकर और ये जोड़ लगा दिए। दल विहीन लोकतंत्र और साम्यवाद में कैसा संबंध है? तो बताओ कि दल विहीन लोकतंत्र सर्वोदय विचार का मुख्य राजनीतिक सिद्धांत है। दल विहीन मतलब जिसमें ऐसा देश जिसमें कोई दल ही नहीं हो। दल मतलब हमारे देश में सात प्रकार के दल है ना, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस, भाजपा इत्यादि, इन सभी की बात हो रहा है कि सर्वोदय आंदोलन जब हो रहा था उन्नीस सौ चौवन ईस्वी में, तो उस समय विनोबा भावे के द्वारा सर्वोदय आंदोलन चलाया गया था, जिसमें बताया गया था कि देश ऐसा होनी चाहिए जो जिसमें कोई दिल, दल ही ना हो। जब कोई दल नहीं रहेगा तो इसका मतलब कोई राजनीतिक नहीं होगा, जनता के द्वारा किसी एक को चुन लिया जाएगा, उसी के द्वारा नेतृत्व किया जाएगा, वो सभी जनता का हर दुख दर्द समझेगी। वहीं कह रहा है राजनीतिक दल सर्वोदय विचार का है, ग्राम सभाओं के आधार पर दल विहीन प्रतिनिधित्व स्थापित होगा और दल विहीन लोकतंत्र तो मार्क्सवाद और लेनिनवाद के मुख्य सिद्धांतों में से भी है। मार्क्सवाद के अनुसार समाज जैसे जैसे साम्यवाद की ओर बढ़ेगा, मार्क्सवाद क्या कहता है, जैसे जैसे भारत का समाज साम्यवाद, साम्यवाद का मतलब समूह, समूह की ओर बढ़ेगा, वैसे वैसे राज का क्षय होगा। राज्य स्टेट का क्षय होगा मतलब देश का क्षय होगा, मतलब देश के क्षय होने का मतलब होता है कि देश के दल का क्षय होगा और अंत में एक स्टेटलेस सोसाइटी का स्थापना होगी। वह समाज अवश्य ही लोकतांत्रिक होगा और उसी समाज से लोकतंत्र का सच्चा रूप प्रकट होगा।
क्या बोलते हैं, सबसे पहले बताओगे कि लो दल विहीन लोकतंत्र और साम्यवाद में कैसा संबंध है। तो साम्यवाद का मतलब होला जब देश में एगो समूह हो, उसी समूह में से किसी एक को चुनकर देश को राजा बना दिया जाता है, वहीं देश को चलाता हो तो साम्यवाद होता है। और दल विहीन लोकतंत्र का मतलब होता है ऐसा लोकतांत्रिक देश जिसमें कोई दल ही न हो। तो वहीं कह रहा है कि दल विहीन लोकतंत्र सर्वोदय विचारधारा का मुख्य सिद्धांत है। यह सिद्धांत लेनिनवाद और मार्क्सवाद का भी है, जिसमें बोलता है कि जैसे जैसे समाज साम्यवाद की ओर बढ़ेगा वैसे वैसे देश में दल विहीन होगा और वो दल विहीन लोकतांत्रिक देश के लिए सबसे सफल होगा। तो ये बोलते हैं। संघर्ष समितियां में जयप्रकाश नारायण की कैसे अपेक्षा, संघर्ष जब कर रहे थे तो उस समय कुछ अपेक्षाएं जयप्रकाश के द्वारा दिया गया था। पहला कि सभी संघर्ष समितियां मिलकर चुनाव में अपना उम्मीदवार खड़ा करेगी। सभी संघर्ष समितियां मिलकर चुनाव में अपना प्रतिनिधित्व खड़ा करेगी। <coughs> जो उम्मीदवार खड़ा किया जाए उनमें से किसी को मान्य करें, किसी को एगो मानना होगा। दूसरा, चुनाव में इन समितियों द्वारा खड़ा किया गया जो भी उम्मीदवार जीतेगा उसके भावी कार्यक्रमों पर नजर रखने का काम ये समितियां करेंगे। इनकी अपेक्षा यह है कि हम में से किसी एक इंसान को उम्मीदवार बनाकर राजनीति में खड़ा करना होगा, उसी राजनीति के तहत वही व्यक्ति जीतेगा और राजनीति को चलाएगा। लेकिन उस राजनीति को हमें कंट्रोल करना होगा, जनता कंट्रोल करेगी। यदि जनता के अच्छा काम नहीं हो रहा तो उस राजनीतिक पार्टी को हटा दिया जाएगा, उस आदमी को हटा दिया जाएगा। यदि अच्छा काम करेगी तो हम उसको सरकार बनाने को अवसर देंगे। तो ये कुछ अपेक्षा किया गया कि ऐसा होनी चाहिए। अपेक्षा का मतलब ऐसा होनी चाहिए, तो वही अपेक्षा यहाँ किया गया है। दूसरा बात बोलते हैं चुनाव सुधार के बारे में जयप्रकाश नारायण के प्रमुख सुझाव कहा। तो चुनाव कराने के लिए जयप्रकाश नारायण का पहला सुझाव है कि चुनाव पद्धति को आमूल परिवर्तन होने चाहिए। चुनाव में परिवर्तन होनी चाहिए, क्योंकि चुनाव में बहुत ज़्यादा पैसा खर्चा लगता है। पैसा खर्चा होने की वजह से एक गरीब इंसान उस चुनाव में भाग या उम्मीदवार नहीं बन पाता है। इसलिए चुनाव में परिवर्तन होनी चाहिए, ये परिवर्तन जरूर होनी चाहिए ताकि गरीब से गरीब इंसान इस चुनाव में भाग ले सके। चुनाव, चुनाव पर होने वाला खर्च कम कर दो, पहला। दूसरा क्या बताएगा, चुनाव पर जो भी खर्चा होता है उसे कम कर दो। तीसरा, गरीब उम्मीदवारों को चुनाव में भाग लेने का प्रयास करनी चाहिए। मतदान प्रक्रिया स्वच्छ और स्वतंत्र होनी चाहिए। उम्मीदवारों के चयन में मतदाताओं का हाथ अवश्य होनी चाहिए। चुनाव के बाद मतदाताओं को अपने प्रतिनिधि का अंकुश लगानी चाहिए। तो ये सब अपेक्षा है कि ऐसा होनी चाहिए, तो ये अपेक्षा आप लिख सकते।